अस्सलाम वालेकुम dollykakitchen में वेलकम। तो मैं लेके आ गई हूँ एक न्यू रेसिपी जो है गाजर के हलवे की रेसिपी। तो ये बिल्कुल न्यू स्टाइल है गाजर के हलवा बनाने का। तो सबसे पहले हम ले लेंगे यहाँ पे आधी किलो के तकरीबन गाजर, उसे हम डाल देंगे कुकर में और हमने इसे काट लिया है थोड़े बड़े बड़े पीसों में। और हम इसे जब तक पकाएंगे जब तक ये अच्छे तरीके से गल नहीं जाती। थोड़ा सा पानी डालेंगे और प्रेशर लगा देंगे। तो ये बहुत अच्छे से गलनी चाहिए। हमने ले लिए यहाँ पे 250 ग्राम सूजी और जितनी हमने वो लेनी है उससे आधी हमने सूजी लेनी, जितनी गाजर लेनी है उससे आधी सूजी। और इसे अच्छे से भून लेंगे। इसमें बिल्कुल भी कच्चापन नहीं रहना चाहिए सूजी में। और हमारी गाजर अब गल चुकी हुई हैं। तो अब हम इसे एक ब्लेंडर की हेल्प से इसे ब्लेंड कर लेंगे। अगर आपके पास ये नहीं है तो आप मिक्सी में डाल के भी कर सकते हैं या फिर एक रही से आप इसे घोट लें अच्छे तरीके से। लेकिन ये बिल्कुल प्योरी होनी चाहिए, मतलब इसकी बिल्कुल अच्छे तरीके से फ़ाइन पेस्ट होना चाहिए। तो देख सकते हैं मैंने इसका बिल्कुल ही फ़ाइन पेस्ट कर लिया है। अब मैं ले लूँगी यहाँ पे 100 ग्राम्स गुड़ और यहाँ पे थोड़ी सी मैंने ये मेवा ले लिया है। अब मैंने यहाँ पे कढ़ाई ले लेनी है, उसमें जो हमारी कैरेट प्योरी बनाई थी मैंने वो मैंने ऐड कर देनी है। आप लोग देख सकते हैं बिल्कुल फ़ाइन है। एंड अब मैं इसके अंदर जो मतलब हम घी निकालते हैं, ये ऑप्शनल है बिल्कुल। अगर आप खोया डालना चाहते हो तो खोया भी डाल सकते हो। जो गुड़ हम घी निकालते हैं उसके अंदर से जो हमारा खोया निकलता है मैंने वही ऐड करा है इसमें। अब हम इसमें गुड़ डाल देंगे। और मुझे थोड़ा मीठा कम लग रहा था तो मैंने इसके अंदर 2 स्पून शुगर डाल दी। अगर आपका दिल करे तो आप डालें, वरना ये स्किप कर सकते हैं, सिर्फ गुड़ से भी बन सकता है या फिर सिर्फ चीनी से भी। अब हम इसमें थोड़ा सा घी डाल देंगे और बाकी का घी हम बाद में डालेंगे। अगर आप एक ही बार घी डालना चाहते हो तो आप डाल सकते हो। और इसे अच्छे तरीके से पका लेंगे। फिर हम इसमें डालेंगे इलायची का पाउडर। ये बहुत अच्छा फ्लेवर देता है इसके अंदर, तो मैं ये ज़रूर ऐड करती हूँ। और आप लोग देख सकते हैं कि ये अच्छे तरीके से पक गया है। तो हमने जल्दी जल्दी इसमें सूजी डालनी है और इसको फटाफट से हिलाते रहना है ताकि इसके अंदर लम्स ना बने हमारे सूजी के। तो आप लोग देख सकते हैं कितना अच्छा लग रहा है। साइड में से इसने घी तक छोड़ना स्टार्ट कर दिया है। और अब हम इसमें डालेंगे और घी डालेंगे। ये बहुत अच्छा फ्लेवर देता है, आप जितना घी डालोगे उतना अच्छा फ्लेवर देगा। अब हम इसमें सारे ड्राई फ्रूट्स डाल देंगे। आप कोई सा भी ड्राई फ्रूट इसमें ऐड कर सकते हो। एंड अब मैं इसको अच्छे तरीके से चला करके थोड़ी देर पकाऊंगी।
आप देख सकते हैं इसने पैन भी छोड़ दिया तो जब पैन छोड़ने लगे तो आप लोग ये समझ लें कि ये अच्छे तरीके से पक चुका है। तो इट्स रेडी एंड अब हम इसको करेंगे सर्व। तो मैंने इस तरीके से डिश ले ली है और ये सब आपको बहुत अच्छा लगेगा आपके बच्चों को भी। एंड मेरे घर में तो ये सबको वाकई में बहुत ज़्यादा पसंद है। तो एक बार ज़रूर ट्राई करें मेरी ये रेसिपी। सो एंड मुझे दुआ में याद रखें। चलती हूँ, फिर मिलती हूँ एक न्यू रेसिपी के साथ। तब तक के लिए अल्लाह हाफिज़, टेक केयर।